वीडियो देखने वालों को नमस्कार। आज हम बात करेंगे बॉलीवुड के बारे में। तो बॉलीवुड के बारे में एक तबका जो है ये मानता है कि ये जो है हिंदू विरोधी फिल्में बनाता है। अब इस बात में कितनी सच्चाई है इसको हम जो है समझने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ ज़रा कुछ तस्वीरों को देखिए। ये जो है बॉलीवुड की कुछ फिल्मों में जो है विलन रहे हैं। आप सबने इन लोगों को देखा होगा। अब यहाँ पे कॉमन बात आप क्या देख सकते हैं? कॉमन बात आप ये देख सकते हैं कि ये सब जो है तिलक लगाए हुए हैं। तो बॉलीवुड जो है ये दिखाने की कोशिश करता है कि जो तिलक लगाता है यानी कि जो ज़्यादा पूजा पाठ करता है वो क्रिमिनल माइंडसेट का होता है, वो अपराधी होता है, वो गुंडा होता है। तो ये चीज़ जो है दिखाने की यहाँ पे कोशिश की जाती है। तो हर जगह आप गौर करेंगे कि जो भी विलन लोग हैं उनको जो है बहुत ज़्यादा धार्मिक जो है दिखाया गया है। तो एक तरह से लोगों के, दर्शकों के सबकॉन्शियस माइंड में ये बात फिट करने की कोशिश की जाती है कि जो ज़्यादा पूजा पाठ करने वाला व्यक्ति है उसके गलत होने के चांसेस जो है बहुत ज़्यादा हैं। आपने शोले फिल्म देखी होगी। शोले फिल्म के जो डाकू हैं वो सारे जो है टीका लगाए हुए होते हैं। शोले फिल्म में जब आपने होली का सीन देखा होगा तो कोई जो है वहाँ पे टीका लगाया हुआ नहीं दिखता है। तो यही फ़र्क हो जाता है। वैसे ही शोले फिल्म में आपने देखा होगा कि गब्बर जो है गांव वालों को जो है मारता रहता है, कई लोगों की जो है वो जानें लेता रहता है, लेकिन गांव वाले जो है कभी उस चीज़ से दुखी नहीं होते हैं। लेकिन जब रहीम चाचा का लड़का जो है मार दिया जाता है गब्बर के द्वारा तो पूरा गांव जो है इकट्ठा हो जाता है, दुखी हो जाता है। ये आपके सबकॉन्शियस माइंड में ये फिट करने के लिए ये सीन बनाया गया है कि जो मुस्लिम व्यक्ति है वो ईमान का पक्का होता है, उसको सब पसंद करते हैं, इसलिए जो है उसके लिए सब इकट्ठे हो जाते हैं। लेकिन जो हिंदू है उसके लिए इकट्ठे नहीं होते, क्योंकि हिंदू जो है उतना ईमान का पक्का नहीं होता। ऐसा फिल्मों में दिखाने की कोशिश की जाती है। इसी फिल्म में आपने देखा होगा कि शिव जी की मूर्ति के पीछे जो है धर्मेंद्र जो है शराब पी रहा है और लड़की छेड़ रहा है। तो ये सीन भी आपने देखा होगा। तो ऐसे सीन जो है वो नहीं होने चाहिए, लेकिन होते हैं। आपने कई फिल्मों में देखा होगा, जैसे कि कुछ कुछ होता है फिल्म, इसमें अंजलि नाम की एक कैरेक्टर है जिसके माँ बाप रिश्तेदार सब हिंदू हैं, लेकिन किसी बात के लिए जो है ये नमाज़ पढ़ने लगती है और इनकी दुआ जो है वो तुरंत कबूल हो जाती है। तो सोचने वाली बात है कि जब लड़की के परिवार के सब हिंदू हैं तो उसको प्रार्थना करनी चाहिए, लेकिन वो प्रार्थना नहीं करती है, वो नमाज़ पढ़ती है और उससे जो है उसकी दुआ, दुआ जो है वो तुरंत कबूल हो जाती है। तो ये जो है आपके सबकॉन्शियस माइंड में ये फिट करने की कोशिश की जाती है कि आप अगर अपने धर्म को छोड़ के दूसरी जगह प्रार्थना करेंगे तो आपकी जल्दी सुन ली जाती है। वैसे ही काबुली वाला जो एक सीरियल है उस पर भी लड़की को दिखाया गया है कि जब काबुली वाला नहीं आते हैं तो लड़की जो है वो नमाज़ पढ़ने लगती है, उसके बाद जो है काबुली वाला जो है तुरंत प्रकट हो जाते हैं।
अब हालांकि आप अगर रविंद्रनाथ टैगोर की जो है ओरिजिनल लिखी हुई किताब को पढ़ेंगे, उसमें ऐसे ही कोई बात का जो है जिक्र नहीं किया गया है। ये जो है इन लोगों ने अपने मन से जो है मनगढ़ंत बात जोड़ी है कि नमाज पढ़ो और काबुली वाला प्रकट हो जाते हैं। कई फिल्मों में आपने देखा होगा कि जो है भगवान के पास कोई जा रहा है तो बड़ा गुस्से में जाता है, उनका जो है इनडायरेक्टली अपमान, अपमानित तरीके से जो है वहाँ पे आता है। तो जूते पहन के अमिताभ बच्चन आते हैं भगवान के सामने, बोलते हैं आज खुश तो बहुत हो गए तुम। तो ये फिल्म भी आप सीन जो है आपने दीवार फिल्म में देखा होगा। तो यहाँ भी वही बात दिखाई जा रही है कि लोगों का भगवान पे भरोसा नहीं होता है क्योंकि भगवान जो है उनकी सुनते नहीं है। अब उसी सेम फिल्म में जो है अमिताभ बच्चन जो है बिल्ला नंबर 786 जो है लपेटे घूमते रहते हैं, क्योंकि उनको जो है वो किसी जुम्मन चाचा ने दिया है और इसको जब लगाते हैं तो बड़े तरीके से जो है सर माथे पे लगाते हुए चूमते हुए जो है वो लगाते हैं। यानी कि इनकी आस्था बड़ी इस ज़्यादा है 786 नंबर में, लेकिन भगवान के प्रति इनकी आस्था नहीं है। मंदिर भी जब ये जाते हैं तो मंदिर के अंदर नहीं जाते, माँ को जब लेके जाते हैं तो सीढ़ियों पर बैठे रहते हैं। तो ये सीन भी आपने देखा होगा। तो यहाँ भी वही चीज़ आपके सबकॉन्शियस माइंड में फिट करने की कोशिश की जा रही है कि अपने भगवान पर भरोसा मत करो, दूसरे के पे करो। ऐसे ही आपने देखा होगा कि बहुत सारी फिल्मों में जो रेप, रेप के सीन है उसमें जो है आपको पंडित मिलेगा, ब्राह्मण मिलेगा या इस तरह के अच्छे लोग मिलेंगे, आपको देखेंगे। तो ये जो है मदर इंडिया फिल्म का सीन है। तो मंदिर में जो है, जो है ये रेप करने की कोशिश कर रहा है पुजारी, ये आपने सीन देखा होगा। वैसे ही एक और फिल्म राम तेरी गंगा मैली, उस पर भी आपने ऐसा ही सीन देखा कि मंदिर का पुजारी है, ब्राह्मण है, वो जो है वहाँ पे जो है यही काम करने की कोशिश कर रहा है। तो ये भी आपके सबकॉन्शियस माइंड में फिट करने की कोशिश की जा रही है कि इस प्रकार के जो लोग हैं मंदिर में पुजारी है, वो जो है खराब कैरेक्टर के लोग होते हैं, वो आपके साथ जो है आपकी बहू बेटियों के साथ जो है वो गलत कर सकते हैं। तो ये मैसेज जो है आपके सबकॉन्शियस माइंड में डालने की कोशिश जो है की जाती है। तो बहुत सी फिल्मों में आपने ऐसा देखा होगा। तो यहाँ पे जो है वो ओम नमः शिवाय वगैरह का जाप भी कर रहा है और साथ में ये भी ये काम भी कर रहा है। तो ऐसे सीन जो है बॉलीवुड की फिल्मों में काफ़ी डाले गए हैं। वहीं आप देखिएगा कि दूसरी जगह जब जाते हैं, मंदिरों में जा रहे हैं, भगवान से प्रार्थना कर रहे हैं, तो मुरादें पूरी नहीं होती हैं। लेकिन जैसे ही आप जाते हैं इधर चादर वादर चढ़ाते हैं तो आपकी मुरादें पूरी तुरंत जो है वो पूरी हो जाती है। वो गाने चलते हैं कि भर दे झोली है मेरी, इस तरह के गाने जो है चलते रहते हैं। और आपने एक और चीज़ भी बड़ी कॉमनली देखी होगी फिल्मों में कि फिल्मों में जो ठाकुर वाला कैरेक्टर होता है वो हमेशा नेगेटिव होता है। तो जो गांव का ठाकुर होगा, शहर का जो ठाकुर होगा या ज़मींदार होगा, वो जो है अधिकतर जो है बहू बेटियों पर बुरी नज़र रखने वाला होता है, या फिर जो है वो गांव वालों पर अत्याचार करने वाला होता है, उनका शोषण करने वाला होता है। तो ये सीन भी आपने जो है कई फिल्मों में देखा होगा। और यहाँ पे भी आपको दिख, ये बात भी दिख रही होगी कि वो पूजा पाठ करता है, तिलक लगाता है, भगवा पहनता है। ये चीज़ भी बड़ी कॉमन सी आपने फिल्मों में देखी होगी, पर ऑब्जर्व नहीं की होगी, देखी ज़रूर होगी।
वैसे ही अभी हाल ही में कोई फिल्म आई थी शमशेरा, तो वैसे तो ये फिल्म अंग्रेज़ों के खिलाफ है, पर यहाँ सबसे बड़ा कौन विलन है? विलन वो व्यक्ति है, एक हिंदू व्यक्ति है जो टीका लगाता है, जो शिव जी का भक्त है, इस तरह का। तो ये भी वही चीज़ पोर्ट्रे करने की कोशिश की जा रही है कि हिंदू जो है, जो खास तौर पे जो ज़्यादा धार्मिक है, वही जो है गलत व्यक्ति होता है। अब एक और फिल्म आपने देखी होगी, मैं हूँ ना। इस फिल्म में जो है आतंकवादी जो है एक हिंदू व्यक्ति है, जबकि हम जानते हैं कि हिंदू आतंकवादी नहीं होते, इस प्रकार के कोई काम नहीं करते। और एक इंटरव्यू में जो है फराह खान कहती हुई दिखाई दी कि हम कोशिश करते हैं कि हमारी फिल्मों में जो है कोई मुस्लिम जो है वो नेगेटिव कैरेक्टर में ना हो। तो ये बाकायदा जो है इनका ऑन रिकॉर्ड जो है बयान है, उन्होंने दिया है। तो ऐसी ही चीज़ें जो है बाकी सारे जो भी मुस्लिम लोग हैं बॉलीवुड में वो ये करते हैं, और ये आप खुद ही जो है ऑब्जर्व कर सकते हैं इनकी फिल्मों में। आप यहाँ तक देखिए कि जो फिल्म आतंकवादियों पे बनी हुई है, गुंडों पर बनी हुई है, माफिया पे बनी हुई है, उनको भी इस तरीके से प्रोजेक्ट किया जाता है कि ये लोग भी बड़े अच्छे लोग हैं। आपने जैसे ये सुल्तान मिर्ज़ा वाली फिल्म देखी होगी, तो इसमें ये साहब जो हैं बड़े सज्जन हैं, लोगों की मदद करते रहते हैं, बहुत चैरिटी करते हैं, इस तरह से जो है आपको दिखाया गया है। तो यहाँ पे जो गलत लोगों पर भी जो फिल्म बन रही है उसको भी ऐसा प्रेजेंट किया जाता है कि ये गलत नहीं है, इनको जो है समाज ने सोसाइटी में गलत कर दिया है, जबकि ये बड़े सज्जन व्यक्ति हैं, लोगों की मदद करने वाले व्यक्ति हैं। तो ऐसा प्रेजेंटेशन जो है आपने खराब लोगों के कैरेक्टर पर बनी फिल्मों में भी देखा होगा। वहीं दूसरी चीज़ आपने और देखी होगी कि जो व्यक्ति अच्छी हिंदी बोलता है उसका मजाक उड़ाया गया। तो मतलब आप अपने ही देश में शुद्ध हिंदी अगर बोल रहे हो तो आप मजाक के पात्र हो, तो आपका जो है वो मजाक बनता है। वही उर्दू के शब्द आप इस्तेमाल कर रहे हो तो आपको जो है बड़ा उच्च दर्जे का जो दिखाया जाता है कि आप जो है बड़े ज्ञानी हो, बड़े इंटेलेक्चुअल हो, इस तरीके से भी जो है प्रेजेंटेशन किया जाता है। और कोई चोटी वोटी लगाए है, ये सब क्या शिखा रखे हुए, ऐसे कैरेक्टर जो है हमेशा या तो नेगेटिव होंगे या फिर जो है उनको कॉमेडियन फनी टाइप का जो है वो बना के दिखाया होगा। और आजकल एक नया ट्रेंड जो है चल रहा है कि महिलाओं को जो है बहुत कैरेक्टरलेस दिखाना है, तो ऐसी वेब सीरीज़ वगैरह में जो है आपने देखा होगा। और जो समुदाय जो है जिसका क्राइम वगैरह से दूर दूर तक लेना देना नहीं रहा है, उनको जो है आपसी द्वेष पैदा करने के लिए जो है उनको नेगेटिव कैरेक्टर में बहुत दिखाया जाता है। जैसे ये मिर्ज़ापुर है, तो अखंडा अखंडानंद त्रिपाठी हो या रति शंकर शुक्ला हो या जो भी इधर विलन आपको दिख रहे हैं बड़े बड़े, वो सारे आपको ब्राह्मण दिखेंगे। और यहाँ आपको एक और चीज़ देखेगी कि जो कैरेक्टरलेस औरतें होंगी वो आपको अधिकतर हिंदू ही दिखेंगी, यही जो है वो सेक्स हंग्री होंगी। और ये चीज़ जो है आपको बड़ी कॉमन सी आज की वेब सीरीज़ों में देखने को मिलेगी। इतनी ज़्यादा ये चीज़ बढ़ गई है कि आपने देखा होगा कि भाई बहन, भाभी, ससुर, दामाद, इस प्रकार के हर प्रकार के रिश्तों को जो है आज के समय जो है ये वेब सीरीज़ जो है वो कलंकित करने में लगी हुई है। तो यहाँ से जो है वो ये दिखाने में लगी हुई है कि कैरेक्टरलेस जो है वुमेन, महिलाएं जो है होती हैं और उनको जो है एक चीज़ के पीछे जो है वो अपना कैरेक्टर का त्याग कर सकती है, वो किसी के साथ भी संबंध बना सकती है। ऐसी गंदी चीज़ जो है आपके दिमाग में डाली जा रही है। ये इसलिए डाली जा रही है कि आपको अगर ये चीज़ करने के गलत विचार भी आए तो आपके मन में ये लगे कि ये चीज़ कॉमन है, ठीक है, चलता है, इतना कुछ गलत नहीं है। देखिए, भारत वो देश है जहां महिलाओं ने आग में कूद कर जौहर कर लिया ताकि कोई पराया पुरुष जो है उनको छुए ना। तो ये भारत रहा, इतने उच्च दर्जे की महिलाएं जो है हमारे देश में रही हैं। पर ये वेब सीरीज़ में जो कैरेक्टर्स होंगे आपको बिल्कुल उल्टा जो है प्रेजेंट करने में जो है ये लगे हुए हैं। तो ये भी जो है हमारे समाज को जो है करप्ट करने के लिए जो है ये कोशिश में ये लगे हुए हैं। वैसे ही आर्टिकल 15 वाली फिल्म देखिए, ये एक रियल इंसिडेंट पे बनी हुई है, लेकिन इसमें जो है रियल इंसिडेंट में देखेंगे तो एक भी आरोपी ब्राह्मण नहीं है, लेकिन इस पूरी फिल्म में आपको सारे विलन, सारे कैरेक्टर जो है, आपको सारे रेपिस्ट जो है वो ब्राह्मण दिखेंगे और उनको बचाते हुए वाले भी आपको ब्राह्मण दिखेंगे। तो ये भी इसलिए किया गया है ताकि आपका जो है आपस में जो है वो नफरत हो, आप जो है दूसरे किसी समुदाय के व्यक्ति के प्रति जो है शक की नज़र से देखें। तो ये सब भी इसीलिए जो है किया जाता है। एड्स में भी जो है ये सारा कल्चर चल रहा है। कभी आपने ऐड देखा होगा कि रक्षाबंधन मनाना है तो कैडबरी खा के मनाइए, दिवाली मनाना है तो कैडबरी खा के मनाइए, पर कभी आपने ऐसे ऐड नहीं देखे होंगे कि ईद मनाना है तो सिवैये की जगह जो है आप कैडबरी खाइए। आपने ऐसा नहीं देखा होगा कि क्रिसमस मनाना है तो केक की जगह जो है आप कैडबरी खाइए, वो नहीं देखा हो। आपको यहाँ जो है टारगेट करते हुए जो है हिंदू त्यौहार ही मिलेंगे। वैसे ही आप यहाँ तक कि देखिए कि करवा चौथ तक के ऐड जहाँ पे महिलाएं जो हैं लाल जोड़ा वगैरह पहनती हैं, वहाँ आप देखिए उसके भी जो ऐड आते हैं तो आपको कॉमन सी बात दिखेगी कि कोई महिला के माथे पर बिंदी नहीं होगी, सिंदूर नहीं होगी, वो लाल जोड़े में नहीं होगी, ये सब मतलब इनको जो है हिंदुओं से पैसा तो कमाना है पर हिंदू कल्चर प्रमोट ना हो जाए गलती से भी, उसका जो है इनको पूरा ध्यान भी रखना है। तो इस तरीके से ऐड भी जो बनाए जाते हैं, इन कैरेक्टर्स, इन मॉडल्स की वेशभूषा भी जो है उसी तरीके से जो रखी जाती है। तो इस सबका उद्देश्य एक ही है कि आपके सबकॉन्शियस माइंड में, आपके मन में जो है ये विचार उत्पन्न हो कि आपका जो धर्म है वो इन्फीरियर है, आपका कल्चर जो है वो तुच्छ है, आपकी भाषा जो है वो ख़राब है, और ये सारी जो चीज़ें जो है आपके मन में जो है डालने के लिए जो है ये सब काम किए जाते हैं। एक स्टडी भी हुई थी, ये स्टडी हालांकि पुरानी है, 20 साल पुरानी है, और इसमें जो है पिछले 30 साल में, यानी कि 1980 से लेके 2000 के बीच के जो पीरियड है वहाँ के 30 साल लिए गए थे, और वहाँ पे हर दशक की 50 रैंडम फिल्में सेलेक्ट की गई थी और उसमें कैरेक्टर्स का एनालिसिस किया गया है। तो ये आप गूगल में सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पे देखा गया है कि 58% कैरेक्टर जहाँ पे करप्ट पॉलिटिशियंस है उनके नाम जो है वो ब्राह्मण मिलेंगे आपको। जितने भी करप्ट बिजनेसमैन के कैरेक्टर दिखाए गए उनमें बासठ परसेंट जो है वो सब जो है वैश्य जाति, वैश्य सरनेम वाले हैं। चौरासी प्रतिशत मुस्लिमों को हर फिल्म में जो है बड़ा ही स्ट्रॉन्ग ईमानदार जो है कैरेक्टर दिखाया गया है। सिखों को प्रतिशत फिल्मों में जो है वो हंसी का पात्र जो है वो दिखाया गया है, ये भी आपने महसूस किया होगा। और पाकिस्तान के मुद्दे पर जो फिल्में बनी हुई हैं, अठारह पर करीब करीब फिल्में जो ली गई हैं स्टडी में, उनमें भी जो है ये दिखाया गया कि पाकिस्तान के लोग बड़े अच्छे हैं, पाकिस्तान जो है काफ़ी अच्छा देश है और एक जो है एक एक पॉजिटिव नज़रिए से जो है पाकिस्तान को पेश किया गया है, जबकि रियलिटी हम जानते हैं कि क्या होता है। तो ये सब देख के आप खुद ही समझ सकते हैं कि हमें इनकी फिल्मों का बॉयकॉट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। वैसे मैं पर्सनली फिल्में देखता भी नहीं हूँ, साल में दो तीन से ज़्यादा मैं फिल्में नहीं देखता हूँ, बहुत ही सेलेक्टिव देखता हूँ और उसमें से भी बॉलीवुड की शायद नहीं ही होती है। तो इसके साथ जो है मैं अपनी बात ख़त्म करता हूँ, इस पर आप अपने विचार रखिएगा। फिर मिलेंगे, जय हिंद।